हेलो एंड वेल्कम बैक दोस्तों आपके अपने चैनल पे एजस टूटोरियल पे तो आज का टॉपिक जो रहेगा हो क्या है आप लोग को दिख सकता है क्या इंट्रोडक्शन टू डी एस्प डिजिटल सिग्नल प्रोसेसिंग तो येस कुछ दिन बात वीडियो आ रहा है क्य लोग ने अभी देखते क्या है ये 77 में सब्जेक्ट है और बहुत ही हाई स्कोरिंग सब्जेक्ट है बहुत ईजी है हां सम्स बहुत है पता नहीं लोगों को क्यों इतना हाड लगता है लेकिन जब तक मैं हूँ और मेरा चैनल है कुछ भी हाड नहीं रहेगा ठीक है आपन ट्री लेक्ट्चर है इंट्रोडक्शन क्या होता है डिस पी को तो मैंने खुद ने तीन दिन में पढ़के 58 स्कोर किया था इसमें तो इतना एजी सब्जेक्ट है ठीक है खाली डरना नहीं है बहुत ईजी सब्जेक्ट है तो स्टार्ट करते देखते क्या है तो देखो क्य जो information carry कर रहा है एक जगह से दुसरे जगह पर उसको क्या बोलेंगे हम लोग signal बोलेंगे फिर क्या वो किस पर change होता है it changes with respect to time frequency and many more things yes तो signal को effect कुन करेगा factor जैसे time कुछ time के बाद जो signal है क्या वो उसी तरीके से आ रहा है क्या information signal का नहीं थोड़ा vary होगा based on बोल सकते हम लोग frequency चेंज होगा based on temperature भी कभी कभी चेंज हो सकता है ठीक है तो यह सब factor है जो क्या अगर signal को effect करेगा तो signal को represent कैसे कर सकते टेबलर फॉर्म में रोज और कॉलम में graphical form में फिर functional form में etc तो यह कुछ type के जो हम लोग बोल सकते signal representation factor है ठीक है तो आप लोग basic example समझ लो जो railway indicators होते हैं ठीक है उसमें का signal फिर जो हम लोग को roads पे होते signal ठीक है वो पहले वो कुछ तेर के लिए red रहता है फिर green फिर yellow होता है और फिर green होता है तो उस उसमें कुछ information convey हो रहा है कि red हो रहा है मतलब क्या stop करना हम लोग को फिर yellow हो रहा है मतलब क्या yes हम लोग start कर सकते हैं और green मतलब निकलो मतलब go ठीक है तो वो कुछ information convey कर रहा है उसको क्या होते signal तो देख लेट टाइप का है तो दो जो दो में टाइप है signal में वो क्या है एने लोग signal और digital signal तो yes digital पहले देख लेते क्या है तो digital signal का देखो एक representation दिया है मैंने क्या लिका है मैंने example लिया कि time को अगर हम लोगो जो किस वे से देख डिजिटल ही देखना है तो किस तरीके से देखो इस तरीके से हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं और बोल सकते क्या three o'clock तीन बज़ रहे ठीक है तो यह क्या हो गया जो seven segment LED का था वो यूज करके यह बनाया जाता है ठीक है और बहुत ही बोल सकते हैं बहुत ही widely used है बहुत जगह यूज होता है एन नंबर जगह यूज होता है एक्जमपल ले लो तो अपना रेलवे में जो time display कितने बज़े ट्रेन आने वाली क्या आने वाली ठीक है कितने डिब्बे की ट्रेन रहेगी तो सब digitally वो लिखा होता है तो उससे क्या होता है अगर जो छोटा बच्च भी होना उसको भी समझ में आएगा कि क्या लिखा है सामने 1234 यह format में लिखा होता है जो कि बहुत एजी रहता है समझने के लिए इसके लिए वाइडली यूज होता है इसका definition क्या लिख ले देख लेते तो digital signal is a discrete in nature discrete मतलब क्या जो change हो रहा है हर टाम का जैसे एक बज़ रहा है फिर दो बज़े त 3, 4 वह ऐसा कुछ discrete मतलब number change हो रहा है बार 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 जिसे train का timing हर बार हर एक train का timing change होता है तो okay discrete in nature तो same way लिखा it is used to represent data as a sequence of discrete value yes तो वह represent करता है किसे discrete value से तो देखो अगा binary format में represent करना है कोई सी signal को तो किस जीरो और वन में represent होगा और यह क्या square wave है तो best example digital signal के लिए क्या होता है square wave जीरो से कभी signal जीरो कभी one है कभी zero फिर one है तो यह क्या होगा digital signal जो widely used है अब आते analog signal पर देखते क्या है तो आप लोग example देख सकते है तो watch का एक अपने अपने mobile में भी option रहता है कि आप अपने को digital watch रखना है या फिर जो timing display करना है या फिर analog रखना है ठीक है तो इसका meaning कहा है देखो कि analog signal is a continuous wave that keeps on changing over a period of time दो देखो continuous wave रहेगा जो over a period of time change होगा क्या अगा कुछ time बाद वो change होगा analog signal यह थोड़ा confusing है और इसमें बहुत space लगता है computer में अगा store करना हो value क्योंकि देखो इसके और इसके बीच में क्या होगा n number of value है पहले seconds आएंगे फिर minutes आएंगे फिर minutes के भी अंदर minutes ठीक है तो ऐसा करके क्या space बढ़ रहा है लेकिन इधर क्या display होगा सिर्फ hours minutes और seconds बस इसके आगे कुछ display नहीं होने हाला ठीक है वो जो display होगा digital में तो इससे क्या हो signal बहुत ज्यादा यूज नहीं होता है अभी बहुत कम यूज हो गया ठीक है तो यह हो गया analog signal और इसका best example बोलो तो हम लोग क्या बोल सकते sign wave देखो with respect to time यह आगे जाके change होगा ठीक है यह value दिया हो यह value है तो यह हो गया basic analog और digital अब आते DSP क्या होता है जो original DSP है वो क्या है digital signal processing है तो देखो क्या लिका है it is a process of analyzing and modifying a signal to optimize or improve its efficiency of performance तो yes मतलब क्या है इसका यह process है उसमें क्या होगा analysis होगा modification होगा एक signal पर क्या होगा analysis होगा देखा जाएगा क्या कमिया क्या खामिया क्या इसको क्या factor से improve किया जा सकता वगरा वगरा वो सब देखने के बाद उसको क्या किया जाएगा optimize किया जाएगा एकदम best use के लिए improve किया जाएगा उसका efficiency ठीक है और उसका accuracy और performance यह सब factor क्या होगा वो signal का improve करने के लिए जो यूज होता है उसको क्या बोलते है digital signal processing तो yes यह digital DSP का मीनिंग यह हुआ ठीक है तो देखो second point का है it involves applying various mathematical and computational algorithm to analog and digital signals तो देखो क्या लिखा है मतलब क्या बहुत से various algorithms use होंगे DSP के techniques use होंगे उस technique को use करके हम लोग क्या करेंगे जो signal था जो weak signal था उसको क्या करेंगे strong signal बनाएंगे उसका हर एक factor improve करेंगे जिससे उसका efficiency improve करेंगे उसका performance improve करेंगे उसका accuracy improve करेंगे उसका के वदलत होगा DSP के वदलत ही होगा उसके algorithms और mathematical algorithms यूज करकर ठीक है त्वीर देखो SP techniques यूज होगा और higher quality of signal output मिलेगा ठीक है अब वो techniques क्या होते हैं वो तो हम लोग आगे बहुत पढ़ने वाले बहुत में बहुत कुछ पढ़ने वाले उसमें तो देखेंगे क्या रहेंगे वो techniques एक example देतो तो जो अब हम गाना सुनते हैं हम जो टीवी पर सुनते हैं मोगाइल में सुनते तो उतना अच्छा होता नहीं है ठीक है वो बहुत से techniques use करते हैं signal के जिससे क्या होगा वो उसका जो performance है वो सुनने में प्लीजेंट हो जाता है अब singers को उतने अच्छा आवाज हो होते हैं नहीं जैसे auto tune करके बोल सकते technique है वो यूज करके उसको बहुत अच्छा बना देते गाने को जिससे हम लोगों को सुनने को बहुत अच्छा लगता है कानों को ठीक है तो इस तरीके का एक example दे दिया मैंने कि DSP actually क्या होता है फिर आते एक और important factor जानना जरूर यह ब input signal है system use करेगा और फिक क्या करेगा एक output signal generate करेगा ठीक है तो यह होता है signal उसके बहुत से टाइप है causal, non-causal, static, dynamic, linear, non-linear तो वो सब हम लोग सब देखने वाले कि क्या होने वाला है वो तो यह हो गया एक introduction lecture to DSP ऐसे बहुत से वीडियो आएंगे DSP के जैसे periodic, non-periodic, convolution, linear, circular, फिर using matrix method, फिर DIT, DFT, DIT, FFT तो ऐसे बहुत बहुत कुछ आने वाला है तो प्लीज चैनल को subscribe करो जो main important काम है लोगों के साथ share करो ठीक है जिनको use होगा यह और वीडियो को like जरूर करना ठीक है तो यह team काम अच्छे काम करो और जिन्दगी में कुछ दबाना है तो bell icon दबाओ मेरे चैनल पे आके ठीक है जो notification bell icon है वो दबाओ तो thank you so much guys और मिलते हैं अगले वीडियो में आपके topic के साथ